गुड मॉर्निंग बच्चों। मैं Adarsh Agarwal आप सभी प्यारे प्यारे बच्चों का अपनी बेटी के यूट्यूब के चैनल मेरे पिताश्री की पाठशाला पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। बच्चों, इस समय जो हमारा चैप्टर चल रहा है वो चैप्टर चल रहा है मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड, और आज मैं आपको पढ़ाऊंगा venturimeter के बारे में। तो बच्चों ज्यादा बातें ना करते हुए मैं आज का टॉपिक स्टार्ट करता हूं।
तो आज मेरे YouTube channel मेरे पिताश्री की पाठशाला पे मेरे पापा आपको venturimeter के बारे में बताएंगे। तो मैं पीछे आती हूँ, मेरे पापा आपको पढ़ाएंगे।
बच्चों, आज का वीडियो जो है वो एप्लीकेशन ऑफ बर्नौलीज थ्योरम का दूसरा वीडियो है, और आज हम देखेंगे venturimeter कैसे काम करता है हमारा बर्नौलीज थ्योरम के प्रिंसिपल पे। बच्चों, बर्नौलीज थ्योरम का प्रिंसिपल को यूज करके एक इंस्ट्रूमेंट बनाया गया है venturimeter, जो कि हमारा जो है फ्लो ऑफ फ्लूइड किसी पाइप में मेजर करता है। ठीक है, फ्लो ऑफ फ्लूइड किसी पाइप में मेजर करता है, और ये पूरा का पूरा venturimeter जो है वो जो है बर्नौलीज थ्योरम के प्रिंसिपल पर वर्क करता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि हमारा फ्लो ऑफ फ्लूइड क्या होता है, फिर उसके बाद देखेंगे कि हमारा venturimeter क्या होता है, और फिर मैं आपको बताऊंगा कि ये बर्नौलीज थ्योरम के प्रिंसिपल पे किस तरीके से काम करता है। बच्चों तो चलिए हेडिंग डाल लीजिए venturimeter. ठीक है, venturimeter, venturimeter. ठीक है बच्चों, तो इसको जानने से पहले हम देखते हैं फ्लो ऑफ फ्लूइड क्या होता है। बच्चों, फ्लूइड हमारा किसी ना किसी पाइप में ही जो है फ्लो कर रहा होगा। ठीक है, सपोज करिए फ्लूइड की वेलोसिटी है v, और ये एक हमारा होमोजीनियस क्रॉस सेक्शनल एरिया का कोई पाइप है, इसमें से जो है हमारा कोई लिक्विड फ्लो कर रहा है। इसका क्रॉस सेक्शन है हमारा बच्चों A। ठीक है, तो इसका जो फ्लो होगा, फ्लो ऑफ फ्लूइड जो होगा बच्चों, फ्लो ऑफ फ्लूइड होगा वो होगा A into we। ठीक है, अब कैसे होगा देखिए, A होगा हमारा एरिया है जो कि मीटर स्क्वायर में होगा, और वेलोसिटी हमारी होगी मीटर पर सेकंड में, तो हमारा ये आ जाएगा मीटर क्यूब पर सेकंड, और ये बच्चों फ्लो की हमारी यूनिट आती है। तो जो है A into we हमारा दे देगा हमको जो है मीटर क्यूब पर सेकंड में फ्लो दे देगा लिक्विड का। इससे हमें पता लग जाएगा कि हमारा लिक्विड का फ्लो क्या है। अब बच्चों, किसी बहते हुए लिक्विड का हम वेलोसिटी कैसे निकालेंगे, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहां पर ये आ गई। ठीक है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहां पे आ गई, और इस प्रॉब्लम को जो है सॉल्व करने के लिए एक डिवाइस बनाया गया जिसका नाम रखा गया venturimeter. तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं कि venturimeter हमारा दिखता कैसा है, फिर उसके बाद बात करेंगे कि वो काम कैसे करता है। ठीक है, देखिए बच्चों, तो venturimeter कैसा होता है इसको देख लीजिए। ये एक सपोज करिए कि हमारा पाइप है इस तरीके से, ठीक है, इसमें से कोई लिक्विड फ्लो कर रहा है। फिर हम क्या करते हैं कि इस पाइप का जो है एरिया सडनली एकदम से जो है कम कर देते हैं। ठीक है, एरिया जो है यहाँ पे कम कर देते हैं और जो है थोड़ी दूर तक ये एरिया इतना रहता है इस पाइप का, और फिर जो है ये वापस इस अपने ओरिजिनल एरिया पे आ जाता है। ठीक है, ये और ये बराबर है और ये बीच में थोड़ी दूर के लिए इतना सा कॉन्ट्रैक्ट हो गया है। ठीक है बच्चों, अब देखिए क्या होता है, यहां पर जो है area of cross section suppose करिए हमारा A1 है इस पॉइंट पे, और यहां पर बीच में हमारा जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन हमारा है A2। ठीक है, यहां पर है हमारा area of cross section A2। ठीक है बच्चों, अब हम यहां पे सपोज करते हैं कोई फ्लूइड हमारा फ्लो कर रहा है, उसकी वेलोसिटी यहां पे v1 है और यहां पर जो है v2 है, तो एरिया यहां पे A2 हो गया, दूसरा यहां पर हो गया v2। ठीक, अब हमारा लिक्विड जो है यहां पे इस तरीके से ऐसे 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 करके आगे की ओर फ्लो करके इस तरीके से जा रहा है। ठीक, अब देखिए इसमें जो है सबसे पहले तो हमारा लगेगा इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी। तो बच्चों सबसे पहले हम इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी का एप्लीकेशन लगा करके यहां पर एक चीज हम देखेंगे कि हमारा फ्लो कितना जाता है। तो बच्चों देखिए इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी में क्या हो जाएगा, A1 V1 बराबर A2 V2। ठीक है, यहां पर आ गया। तो एक चीज देखिए, अगर हम निकाले V1 divided by V2 यहां से निकाले तो वो आ जाएगा हमारा A2 by A1, ये हमारा आ गया। यानी कि वेलोसिटी इस जगह पे और इस जगह पर हमारी जो है इसके क्रॉस सेक्शन एरिया के रेशियो में होगी, वो भी इनवर्सली। ठीक है, ये चीज हमको यहाँ पे पता लग रहा है। ठीक, अब देखिए इस पॉइंट को हम सपोज कर लेते हैं कि ये पॉइंट है हमारा x और ये वाला पॉइंट है बच्चों हमारा y। ठीक, और मैंने आपको इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी में एक बात बताई थी, जहां कहीं भी हमारा एरिया कम हो जाता है वहां पे वेलोसिटी हमारी इंक्रीज हो जाती है, वहां पर वेलोसिटी हमारी इंक्रीज हो जाती है। ये मैं इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी में आपको बता चुका हूं। जहां पे एरिया हमारा ज्यादा होता है वहां लिक्विड की हमारी वेलोसिटी कम होती है। ठीक है, अब देखिए हम क्या करते हैं, पॉइंट एक्स और पॉइंट वाई पे हम लगाते हैं बर्नौलीज थ्योरम। बर्नौलीज थ्योरम हम यहाँ पे लगाते हैं। तो देखिए हमारा बर्नौली थ्योरम जब अप्लाई करेंगे तो बच्चों सपोज करिए यहाँ एरिया A1 है, ये वेलोसिटी V1 है, एरिया A2 है, वेलोसिटी V2 है। ठीक है, यहां पर प्रेशर सपोज कर लीजिए P1 है और यहां पर प्रेशर सपोज करिए P2 है। ठीक, और देखिए फिर यहां पर क्या होता है, हम X और Y पे लगाते हैं, क्या लगाते हैं, बर्नौलीज प्रिंसिपल। तो देखिए किस तरीके से लगेगा, P1 plus rho g H1 plus 1/2 rho V1 square बराबर P2 plus rho g H2 plus 1/2 rho V2 square. ये हमारा जो है बर्नौलीज प्रिंसिपल इस पे अप्लाई होगा। ठीक है, जहां पर P1 हमारा यहां का प्रेशर है, P2 हमारा इस पॉइंट का प्रेशर है, और जो है रो जी H1 यहां की पोटेंशियल एनर्जी है, रो जी H2 यहां की पोटेंशियल एनर्जी है, रो V1 square यहां की काइनेटिक एनर्जी है, रो V2 square यहां की काइनेटिक एनर्जी है। ठीक है बच्चों, अब देखिए ये पाइप हमारा हॉरिजॉन्टल होता है। ठीक है, हॉरिजॉन्टल सपोज करिए ये हमारा इस तरीके से जा रहा है, या और इस तरीके से होता है कि इसका जो है हाइट, जो इसका एक्सिस है पाइप का, पाइप के एक्सिस की हाइट यहां से जो है बराबर होती, मतलब जो हाइट ये है वही हाइट ये होगी, यानी कि यहां पर हमारा H1 is equal to H2 होगा। ठीक है, तो ये दोनों टर्म हमारे बराबर आ जाएंगे और इस तरीके से आ जाएगा P1 plus 1/2 rho V1 square बराबर P2 plus 1/2 rho V2 square, ये आ गया हमारा। ठीक है बच्चों, अब देखिए हमको क्या करना है, यहां पर हमको जो है V1 V2 निकालना है और एरिया तो हम मेजर करेंगे तो हम आराम से फ्लो निकाल सकते हैं। ठीक है बच्चों, अब देखिए यहां पर होता क्या है, यहां पर हमको P1 है, V1 है, P2 है, V2 है, ये चीज हमको यहां पे निकल के आ गई। अब देखिए यहां पर क्या है, ये पॉइंट ये वाला है, यानी कि इसमें क्या हुआ कि यहां पर वेलोसिटी ज्यादा होगी और यहां पे वेलोसिटी कम होगी। मैंने बर्नौली थ्योरम के प्रिंसिपल में आपको बताया था, जो वीडियो है मेरा उसमें, कि जहां पर वेलोसिटी ज्यादा होती है वहां पर प्रेशर हमारा कम होता है, जहां पर वेलोसिटी ज्यादा होती है वहां पर प्रेशर हमारा कम होता है, और जहां पर वेलोसिटी कम होती है वहां पर प्रेशर हमारा ज्यादा होता है। ठीक है बच्चों, अब देखिए इस venturimeter में क्या होता है, venturimeter में क्या होता है कि यहां का प्रेशर मेजर करने के लिए और यहां का प्रेशर मेजर करने के लिए लिक्विड का एक डिवाइस लगा होता है जिसको हम बोलते हैं कैपिलरी। ठीक है, एक यहां डिवाइस इस तरीके से लगा होता है जिसको बोलते हैं कैपिलरी। ठीक, और क्या होता है कि इस कैपिलरी में प्रेशर के अकॉर्डिंग जो है लिक्विड जो है भरा होता है, जो कि ऊपर की ओर राइज करता है। जैसे यहां पर प्रेशर ज्यादा होगा तो ये लिक्विड की हाइट सपोज करिए हो जाती है यहां से x1 हो जाती है, x1 ऐसे सपोज करिए यहां पे x1 इस तरीके से हो जाती है। और यहां पर प्रेशर हमारा कम है क्योंकि वेलोसिटी ज्यादा है, तो यहां पर हमारा जो है कुछ इस तरीके से x2 height यहां से ये चढ़ जाता है। ठीक है, यहां देखिए ये x1 चढ़ा, ये x2 चढ़ा, यहाँ पे प्रेशर ज्यादा है तो ज्यादा चढ़ेगा, यहाँ पे प्रेशर कम है तो कम चढ़ेगा, ये x1 होता है, ये x2 होता है। ठीक है बच्चों, अब देखिए ये डिवाइस अलग टाइप की होती है, उसको हम यहाँ पे इस तरीके से दिखाते हैं, एक्चुअल में ऐसा होता नहीं है, किसी और टाइप का होता है। तो वो जो है यहाँ पर हमको प्रेशर मेजर करके बनाता है। अब देखिए अगर हम इसको यहाँ पर इस तरीके से ऐसे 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 करके खींच लें तो यहाँ पर x1 x2 के बीच में सपोज करिए ये आता है x1 minus x2 और ये आता है सपोज करिए h आता है, ऐसे सपोज कर लीजिए x1 minus x2 is equal to ये आता है हमारा h, इस तरीके से आता है। ठीक है, तो ये जो हाइट होती है हमारी, जो डिफरेंस इन हाइट होती है, ये हमको प्रेशर बताता है। और बच्चों जो हमारा यहाँ पे प्रेशर आता है वो आता है यहां और यहां के प्रेशर के डिफरेंस को बताता है। तो यहाँ पे आएगा P1 minus P2 is equal to rho GH, इस टाइप से हमको जो है मिलेगा प्रेशर। जितना ये difference in height of liquid होगा venturimeter में, वही हमको प्रेशर का मेजरमेंट बता देगा रो जी एच के फॉर्म से। ठीक है बच्चों, तो देखिए यहां पर क्या होता है, ये आ गया हमारा P1 minus P2 is equal to 1/2 rho V2 square minus 1/2 rho V1 square. ठीक है, ये आ गया। अब देखिए P1 minus P2 हमको क्या बताएगा, रो जी एच, तो हम इसको यहां लिख देते हैं इस तरीके से, rho GH is equal to 1/2 rho V2 square minus V1 square, ये आ गया हमारे पास। ठीक है, देखिए रो से रो हमारा कट गया, इसको इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा 2GH is equal to V2 square minus V2 square minus V1 square, ये हमारे पास इस तरीके से निकल के आ गया। ठीक है बच्चों, अब देखिए क्या हुआ यहां पर जो है हमको निकालनी है वेलोसिटी। ठीक है, अब वेलोसिटी चाहे हमें V2 मिल जाए चाहे V1 मिल जाए, तो जैसे सपोज करिए हमको V1 मिल जाता है तो हम इसको A1 से मल्टीप्लाई करके फ्लो निकाल लेंगे, और V2 मिल जाता है तो हम A2 से मल्टीप्लाई करके फ्लो निकाल लेंगे, क्योंकि हमारा पर्पज है फ्लो निकालना। ठीक है, हमारा जो पर्पज है वो है फ्लो निकालना। अब बच्चों V1 V2 दोनों हमारे पास इस तरीके से लिखा हुआ, हम कैसे निकाले, तो किसी एक को पकड़ के चलते हैं। तो क्या करते हैं, हम यहां से जो है कॉमन ले लेते हैं V1। ठीक है, तो बच्चों V1 common लिया हमने, तो V1 square common आ गया, तो V2 square by V1 square का होल स्क्वायर माइनस 1, और ये हमारे पास इस तरीके से आ गया, ये आ गया 2GH। ठीक है, ये आ गया हमारे पास 2GH। अब देखिए बच्चों हम क्या करते हैं, यहां से हम निकालते हैं V1 square. तो देखिए V1 square, देखिए ये वाला है V1 square, इस टर्म को नीचे ले आएंगे तो ये हमारा आ जाएगा 2GH upon V2 by V1 का होल स्क्वायर माइनस 1। ठीक है, V2 minus V1 का होल स्क्वायर बराबर माइनस 1, यह इस तरीके से आ गया ये हमारा। ठीक है, अब देखिए हम क्या करते हैं इसमें देखिए अब हमारा V1 by V2 हमारा लिखा है A2 by A1, यहाँ पे लिखा है इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी से मैंने इसके इसीलिए इसको पहले निकाल के रखा था। तो V1 by V2 आ गया हमारा A2 by A1, तो जाहिर सी बात है कि हमारा V2 by V1 जो आ जाएगा यहां से वो आ जाएगा A1 by A2। ठीक है, तो हम V2 by V1 की जगह यहां पे लिख देते हैं A1 by A2, तो आ जाएगा 2GH upon A1 by A2 का स्क्वायर माइनस 1, इस तरीके से आ गया। ये आ गया हमारा V1 square. ठीक है बच्चों, ये आ गया हमारा V1 square. और अब देखिए यहां से हमारा V1 और V2 दोनों निकल आएगा बारी बारी से। ठीक है, V1 और V2 दोनों निकल आएगा। तो देखते हैं बच्चों क्या आता है और कैसे आता है हमारा। ठीक, तो ये हमारे पास इक्वेशन हमको फाइंड आउट हुई यहाँ पे। ठीक है, A1 by A2 होगा ये। ठीक, ये हमारे पास हो गया है। अब देखिए हम इसको एलसीएम वगैरह लेते हैं तो हमारा आ जाएगा V1 square equal to 2GH A2 square. देखिए इसमें हम एलसीएम लेकर के A2 को ऊपर ले जा रहे हैं, ये आ गया A2 square और ये आ गया हमारा A1 square minus A2 square, ये आ गया। अब यहां से हम निकालेंगे V1, तो V1 आ गया बच्चों हमारा, वो आया A2 बाहर आ जाएगा स्क्वायर के और आएगा under root 2GH upon A square minus A1 square minus A2 square. ये हमारा आ गया V1 का एक्सप्रेशन। देखिए V1 हमको फाइंड आउट हो गया। ठीक है, V1 हमको फाइंड आउट हुआ, किस टर्म में फाइंड आउट हुआ, A1 A2 में, H में, G में। ठीक है, G हमको पता है, H हम मेजर कर लेंगे, या इंस्ट्रूमेंट लगा हुआ है प्रेशर मेजर करने के लिए, और A1 A2 हम जो है हमने जो पाइप डिजाइन किया है वो बनाने पाइप पहले से ही मेजर करके लगाया है, तो हमारे पास ये सारी A1 A2 और G सब कुछ पता है, तो हम V1 निकाल लेंगे बच्चों। ठीक है बच्चों, अब यदि हमें V2 निकालना हो सिमिलर तरीके से, तो V2 जो है वो हमारा आएगा V2 equal to A1 2GH upon A1 square minus A2 square. इस तरीके से हमारा आ जाएगा V2। ठीक है, V1 और V2 दोनों चीज हमको फाइंड आउट हो गया। अब हम जो है फ्लो निकाल सकते हैं। अब फ्लो निकालने के लिए बच्चों हमको क्या करना पड़ेगा, फ्लो चाहे हम ऐसे निकालें चाहे वैसे निकालें, वो हमारे हाथ में होता है। ठीक है बच्चों, तो देखिए फ्लो हमारा क्या होगा, फ्लो होगा हमारा A1 V1। ठीक है, A1 हमने लिखा और V1 देखिए हमारा क्या है, V1 है हमारा A2 2GH upon A1 square minus A2 square का अंडर रूट। ये हमारा हो गया फ्लो। ठीक है, अब मान लीजिए हम फ्लो को A2 V2 से निकालना चाहें, A2 V2 से, तो भी हम निकाल सकते हैं इसको। देखिए A2 हमारा हो गया A2 और जो है V2 की वैल्यू है A1 this, तो हमारा देखिए आ गया A1, हम यहां मल्टीप्लाई करेंगे, ये आ जाएगा 2GH upon A1 square minus A2 square, इस तरीके से, और ये आएगा इसमें अंडर रूट। ठीक है बच्चों, तो देखिए दोनों में हमारा इधर हमने A1 V1 use किया, इधर A2 V2 use किया, लेकिन देखिए इधर का टर्म हमारा सेम है, तो चाहे हम इससे निकाल लें चाहे इससे निकाल लें, हम जो है इस पाइप में जो है पूरी तरीके से निकाल सकते हैं कितना लिक्विड हमारा फ्लो हो रहा है, ठीक, कितना लिक्विड हमारा फ्लो हो रहा है, ठीक है। इसमें हमें पाइप के डायमेंशंस पता होने चाहिए, H हम मेजर कर लेंगे और G हमें पता होता है, हम बहुत ही आराम से लिक्विड का फ्लो किसी भी पाइप में निकाल सकते हैं। ये मीटर हमारा कहलाता है venturimeter और इससे हम मेजर करते हैं फ्लो इन the pipe, ठीक है, फ्लो इन the pipe हम इस तरीके से मेजर करते हैं। तो बच्चों ये हमारा जो हुआ पूरा venturimeter का कंसेप्ट, जो कि हमारा बर्नौलीज प्रिंसिपल पे बेस्ड था, ठीक है। चलिए अब इसके करते हैं एक दो सवाल और फिर इसके बाद ये वीडियो हो जाएगा खत्म। तो देखते हैं बच्चों हमारा सवाल क्या है। बच्चों ये देखिए हमारा क्वेश्चन है venturimeter का, और क्वेश्चन क्या है ये चीज देखिए आप। देखिए ये हमारा एक venturimeter है, इसमें से वाटर फ्लो कर रहा है, इसमें से वाटर फ्लो कर रहा है और यहां पर जो है ये पॉइंट एक्स है, ये पॉइंट वाई है। पॉइंट एक्स पे हमको जो वेलोसिटी दे रखी है वाटर की, वो हमको दे रखी है v1 suppose करें इसको, तो वो दे रखी है 2 सेंटीमीटर पर सेकेंड, ठीक है। और जो यहां पर हमको निकालनी है वेलोसिटी एट वाई हमारी कितनी होगी, ये हमें निकालनी है। हमको यहां पर दे रखा है जिससे प्रेशर मेजर किया जा रहा है, यहां पर जो h का डिफरेंस आया है वो बच्चों आया है, h का डिफरेंस हमारा आया है वो आया है 5.1 mm। कैपिलरी में जो h का डिफरेंस आया है वो हमारा है 5.1 mm। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन फिर से देख लीजिए। हमको y पे यानी कि यहां पर जो है वेलोसिटी ऑफ वाटर निकालना है, हमको x पे वेलोसिटी ऑफ वाटर इतना दे रखा है और हमें जो है प्रेशर डिफरेंस का जो हाइट दे रखी है वो दे रखी है h। ठीक है बच्चों, अब देखिए क्वेश्चन क्या होगा। ये प्योर और प्योर हमारा venturimeter का क्वेश्चन है और इसमें जो है एक जो सबसे बड़ी जो हमको जो है चीज नहीं दे रखी वो दे रखी है, वो नहीं दे रखी है, वो दे रखी है cross sectional of pipe, cross sectional area of pipe हमको नहीं दे रखा है। और हमने जो है अभी जो फार्मूला ड्राइव किया था वो हमारा पूरा का पूरा बेस था क्रॉस सेक्शनल ऑफ एरिया पे। तो अब हम क्या करेंगे बच्चों, जब कभी भी ऐसी सिचुएशन हो तो venturimeter का डायरेक्ट फार्मूला लगाने के बजाय, ठीक है, आप जो है बर्नौली थ्योरम लगा दें। ठीक है, बर्नौली थ्योरम जब हम लगाएंगे venturimeter में तो देखिए हमारा क्या होगा, हमारा लगेगा P1 plus 1/2 rho V1 square बराबर P2 plus 1/2 rho V2 square. ठीक है बच्चों, अब देखिए V1 हमें पता है, हमें निकालना है V2। ठीक है, V2 निकालना है तो P2 को हम इधर लाएंगे तो हमारा क्या हो जाएगा P1 minus P2 P1 minus P2 is equal to 1/2 rho V2 square minus 1/2 rho V1 square. ये हमारा बच्चों हो जाएगा रो जी एच और ये आ जाएगा 1/2 rho V2 square minus V1 square. इस तरीके से हो जाएगा बच्चों। अब देखिए रो से रो हमारा गया कट, ये आ गया 2gh is equal to V2 square minus V1 square, यानी कि V2 square हो जाएगा हमारा 2gh plus V1 square. ये बच्चों आ गया। देखिए इसमें हमारी एरिया की कहीं पर भी जरूरत नहीं पड़ी, इसलिए जहां जरूरत हो वहां डायरेक्ट फार्मूला लगा दें, वो जो मैंने अभी डिराइव कराया था, और नहीं तो हमारा बर्नौली का प्रिंसिपल venturimeter में कभी भी फेल नहीं होने वाला। हमने यहाँ पे वही किया है। अब यहाँ पे प्रॉपर वैल्यू रख करके हम जो है फाइंड आउट कर लेंगे कि हमारा जो है V2 कितना होगा। तो चलिए बच्चों वैल्यू रखते हैं। तो देखिए 2 है हमारा 2g। अब देखिए हमको यहाँ पर वेलोसिटी सेंटीमीटर पर सेकंड में दे रखी है और हाइट दे रखी है mm में, तो हम यहाँ पे g की वैल्यू रखेंगे सेंटीमीटर वाली, वो आ जाएगी हमारी 1000, ठीक है, 1000 सेंटीमीटर पर सेकंड स्क्वायर। फिर उसके बाद जो है h देखिए हमारा कितना है, वो है 5.1, ये mm में है तो हो जाएगा इंटू 10 to the power -1 centimetre, ठीक है। और इसके बाद जो है प्लस ये आ जाएगा 2 स्क्वायर, ठीक। इसको जब सॉल्व करेंगे तो बच्चों ये इधर ऐसे आ जाएगा, ये हमारा ये कट जाएगा और ये ऐसे कर देते हैं इसको, ठीक है। तो हमारा आ गया 2 into 5.1 into 100 plus 4, ठीक। अब देखिए कितना आ रहा है हमारा, ये आ गया इसका 51 आ जाएगा, 510 इंटू 2, 510 इंटू 2 ये आ गया 1020 प्लस 4, और इस तरीके से आ गया है हमारा 1024। V square आ गया हमारा 1024। इस प्रकार से v आ जाएगा हमारा 32 सेंटीमीटर पर सेकेंड। ये वैल्यू आएगी velocity of water at the point y। इसमें से हमारा तीसरा ऑप्शन बच्चों हमारा ये वाला सही होगा, ठीक है बच्चों। तो ये हमारा जो था venturimeter का जो है एक क्वेश्चन था। और बच्चों इसमें क्वेश्चन ज्यादा कठिन बनते नहीं है, ऐसे ही सिंपल से क्वेश्चन होते हैं, फार्मूला बेस्ड, इसलिए मैं ज्यादा क्वेश्चन नहीं करवा रहा हूं क्योंकि वेराइटीज ऑफ क्वेश्चन venturimeter में कम होती है। आप डायरेक्ट फार्मूला लगा करके और सावधानी से कैलकुलेशन करके सही आंसर फाइंड आउट कर सकते हो। तो बच्चों ये हमारा जो है वीडियो आज का यहीं पे खत्म होता है, ठीक है। venturimeter का कंसेप्ट इसमें मैंने आपको बताया। अब नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे सरफेस टेंशन के कंसेप्ट के साथ। आज का वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.